तो hello guys, welcome back again to my YouTube channel for all gaming. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बहुत ही आसान तरीका कि आप codashop से diamond top up कर पाएंगे बहुत ही आसानी से, जिसमें कि आपको मैं एक एक टिप बताऊंगा, एक एक ट्रिक बताऊंगा कि कैसे आपको diamond top up करना है, कैसे करना है, क्या करना है, एक एक चीज़ बहुत ही बारीकी से समझा दूंगा जिसमें आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यार ये वीडियो शुरू करते हैं और एक एक टॉपिक कवर करते हैं इस वीडियो में। तो ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहो। चैनल पर पहली बार आए तो यार भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर दो, आपके भाई का चैनल है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्लिक कर देना है इस वाले आइकन पर जहाँ पर आपका नाम लिखा रहता है। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो UID लिखी हुई है। यहाँ पर UID जो है उसको कर लेना है आपको कॉपी। अब कॉपी करने के लिए आपको इस वाले आइकन के ऊपर कर देना है क्लिक। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर दोगे तो आपकी जो UID है यहाँ पर लिख के आ जाएगा कि आईडी सक्सेसफुली कॉपी। तो यहाँ पर आपकी जो आईडी है ये कॉपीड सक्सेसफुली लिख के आ जाएगा। अब इतना करने के बाद आपको यहाँ से कट कर देना है और कट करके यहाँ पर इसको चले जाना है बैक। और बैक जाने के बाद आपके पास जो भी ब्राउज़र हो, जैसे मेरे पास यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र है तो मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ पर ओपन। अब ओपन करने के लिए आपको इसके ऊपर सिंपली टैप करना है और टैप करके यहाँ पर आपको लिखना है codashop डॉट कॉम। बस आपको इतना लिखना है। आप देख लीजिए यहाँ पर मैं क्या लिख रहा हूँ। यहाँ पर codashop डॉट कॉम आपको लिख देना है। इतना लिखने के बाद मैं आपको बताता हूँ एक एक स्टेप कि आपको क्या करना है। आगे की जो चीज़ें हैं वो बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ पर जैसा कि आप यहाँ पर कर दोगे codashop डॉट कॉम लिख दोगे और उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा मेरा लोड ले रहा है पेज और यहाँ पर मेरा नेट थोड़ा स्लो है इस वजह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर कई सारे गेम्स आपको दिखाए जाएंगे। यहाँ पर साथ में Free Fire भी आपको दिखाया जाएगा। मैं नीचे स्क्रॉल करके आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर और कई सारे गेम यहाँ पर आपको दिखाए जाएंगे। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर कई सारे गेम हैं, किसी में भी आप टॉपअप कर सकते हो, लेकिन हमें करना है Free Fire में Top up. तो इसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हो सबसे ऊपर है Free Fire. अब इसके ऊपर हमको क्लिक कर देना है Free Fire वाले आइकन के ऊपर। इतना आपको ध्यान रखना है, Free Fire वाले आइकन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पर आईडी मांगेगा, जो आपने UID यहाँ पर कॉपी की थी पीछे गेम पे, तो आपको वो UID यहाँ पर डाल देनी है। आपको ध्यान रखना है कि वही UID डालनी है जो आपसे यहाँ पर मैंने कॉपी कराई है गेम पे। आपकी जो अपनी खुद की UID हो वो यहाँ पर पेस्ट करना है और किसी दूसरे की नहीं करना है। इतना करने के बाद अब आपको मैं नीचे आता हूँ और दिखाता हूँ कि यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हो 50 diamond, 100 diamond, 310 diamond, 520 diamond, 1060 diamond और यहाँ पर 2180 diamond और यहाँ पर 5600 diamond, ऐसा करके इतने diamond आप टॉपअप कर सकते हो। Codashop में एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आप 50 diamond भी टॉपअप कर सकते हो, जो कि आप अपने गेम पे नहीं कर सकते हो। वहाँ पर गेम पे जाके आपको 50 diamond top up करने का कोई ऑप्शन नहीं आएगा, लेकिन Codashop में आपको 50 diamond top up करने का ऑप्शन आ जाएगा।
तो यार सबसे अच्छी बात यहाँ पर ये है, आपको ऊपर अपनी UID डालनी है, नीचे आपको जितने diamond top up करने हैं वो सेलेक्ट करना है। जैसे मैंने यहाँ पर 100 diamond सेलेक्ट किया है, अब 100 diamond का यहाँ पर प्राइस हमें नीचे दिख जाएगा अस्सी रुपये। तो यहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शन होते हैं, देख लीजिए आप, यहाँ पर तीन ऑप्शन आपके पास होते हैं, paytm, यूपीआई और यहाँ पर नेट बैंकिंग। तो यार आप जो चलाते हो, जैसे मैं यहाँ पर यूपीआई चलाता हूँ, यूपीआई से मैं करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं यूपीआई वाले आइकन के ऊपर क्लिक कर दूंगा। अच्छा, जब तक आप यूपीआई वाले आइकन के ऊपर क्लिक नहीं करोगे और नीचे बढ़ जाओगे तो नहीं होगा कुछ। सबसे पहले सेकंड स्टेप ये है कि आपको diamond यहाँ पर जो सेलेक्ट करना है, थर्ड स्टेप में आपको यहाँ पर पेमेंट जो है, पेमेंट मेथड वो सेलेक्ट करनी है यहाँ पर। उसके बाद आप जैसे ही यहाँ पर नीचे आओगे तो आपसे पूछा जाएगा कि आपकी जो पेमेंट की रिसिप्ट है वो कहाँ पे आपको मंगानी है, किस वाली मेल आईडी पे मंगानी है। तो जैसा कि मैं यहाँ पर अपनी मेल आईडी डाल देता हूँ, ज़रूरी नहीं है कि आप इसको डालो ही, ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो यहाँ पर डाल सकते हो, चाहो तो कोई बात नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो बाई now का ऑप्शन है यहाँ पर, यहाँ पर उसके नीचे बाई now का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको कर देना है टैप। अब जैसे ही आप यहाँ पर टैप कर दोगे तो यहाँ पर कुछ प्रोसेसिंग होगा और उसके आगे यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। और फिर उसके आगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपका निक नेम जो है वो शो करेगा, आपकी आईडी और जो प्राइस है वो, और यहाँ पर जो आप पे विथ काहे के द्वारा आप पे कर रहे हैं, किस चीज़ के द्वारा पे कर रहे हैं वो यहाँ पर शो होगा। उसके बाद आपको कंफर्म कर देना है। जैसे ही आप कंफर्म करोगे तो यहाँ पर कुछ लोड लेगा थोड़ा सा, और लोड लेने के बाद जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो मेरा नेट थोड़ा सा स्लो है, इस वजह से थोड़ा सा लोड ले रहा है, आपका भी लोड लेगा। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आने वाला है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ पर गरेना codashop लिखा हुआ है और आइटम है Free Fire, आप यहाँ पर देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कंटिन्यू का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको कर देना है कंटिन्यू। अब जैसे ही आप कंटिन्यू यहाँ पर कर दोगे तो उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि ये आपको कहाँ पर ले जाएगा। ये आपको ले जाएगा आपके जो एप्लीकेशन है उन पर। लेकिन यहाँ पर मैं सबसे पहले क्रोम सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ पर आप चाहो तो paytm के यूपीआई सेलेक्ट कर सकते हो या यहाँ पर क्रोम मैं सेलेक्ट करता हूँ, क्योंकि मुझे यहाँ पर गूगल पे से करना है तो इस वजह से मैं यहाँ पर क्रोम सेलेक्ट करता हूँ। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्रोम सेलेक्ट कर दोगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आने वाला है। आप यहाँ पर देख सकते हो दूसरा पेज यहाँ पर खुल चुका है और यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यूपीआई पे यहाँ पर है तो यहाँ पर आपको कर देना है पे, और यहाँ पर जैसे ही आप पे के ऊपर क्लिक करते देते हो तो यहाँ पर आपके सामने कुछ यहाँ पर एप्लीकेशन आएंगे जो आपके फ़ोन पे इंस्टॉल हैं या नहीं है, तो फिर यहाँ पर आपके सामने नहीं आएंगे, आपको यहाँ पर यूपीआई आईडी डालने के लिए बोलेगा। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे सामने कुछ एप्लीकेशन आए हैं। अब यहाँ पर मैं गूगल पे के ऊपर यहाँ पर करता हूँ क्लिक, और यहाँ पर क्लिक करने के बाद मैं आपको बताता हूँ आगे का प्रोसेस जो क्या करना है आपको। बहुत ही आसान तरीका है, आपको एक एक चीज़ समझ में आ जाएगी। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर जो आपका ये गूगल पे है यहाँ पर खुल जाएगा और यहाँ पर आपसे एट्टी रुपये यहाँ पर जो का, काटने के लिए बोलेगा। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर ओके कर देना है सारी चीज़ें और उसके बाद यहाँ पर आपको डाल देना है अपना यूपीआई पिन। और जैसे ही आप यूपीआई पिन यहाँ पर डाल दोगे, यूपीआई पिन डालने के बाद ये प्रोसेसिंग हो जाएगा और आगे बढ़ जाएगा। यूपीआई पिन वाला सिस्टम जो है वो मैंने काट दिया है क्योंकि यार भाई मैं यूपीआई पिन नहीं दिखा सकता हूँ इस वजह से। तो यार ये देख सकते हो आप, मेरा जो अकाउंट से जो बैलेंस है वो यहाँ पर कट चुका है। तो यार इतना हो गया, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर बैक जाके दिखाता हूँ कि यार रिसिप्ट जो है वो यहाँ पर दिख रही है कि नहीं दिख रही है, सारी डिटेल यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। जो यहाँ पर जो फर्स्ट पेज है यहाँ पर आप जाके देखो तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, डेट दिखी होगी और यहाँ पर आइटम होगा और ये सारी चीज़ें यहाँ पर होंगी और आपके जो टोटल पेड है, कितने रुपए आपके काटे गए हैं वो यहाँ पर आपके शो हो जाएंगे। अब इतना होने के बाद मैं यहाँ से चलता हूँ बैक और बैक जाके मैं आपको गेम के अंदर ले जाता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हो जो टॉपअप इवेंट पे यहाँ पर सौ diamond Top up पे मेरे पास जो बैक पैक मिलना था वो यहाँ पर मिल चुका है हमें। और उसके बाद यहाँ पर ओके करते हैं और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो आप जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो दो सौ पाँच diamond यहाँ पर हमारे हो चुके हैं, जबकि पहले हमारे एक सौ पाँच diamond थे। तो अगर आप codashop से यहाँ पर diamond परचेस करते हो तो यहाँ पर फ़ायदा ये है कि आप पचास diamond भी परचेस कर सकते हो और यहाँ पर सौ diamond भी परचेस कर सकते हो। और यहाँ पर आप देख ही सकते हो कि मुझे यहाँ पर जो Top up इवेंट था वो भी मुझे यहाँ पर मिल चुका है सौ diamond वाला। तो यार ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर अवेलेबल होंगी, मिल जाएंगी। तो यार भाई हमें कमेंट में यह ज़रूर बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो यार भाई वीडियो को लाइक करके चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आपके भाई का चैनल है। और हमें कमेंट में बता दो कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो फिर हम आपसे मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ।